दलिया ना सिर्फ देखने में बलके यह खाने में बहुत ही स्वाजिष्ट मजदार और हिल्दी है बच्चों के एक्जाम टाइम में देने के लिए यह बहुत ही अच्छा है एक बार आप भी इसे ट्राइ करें हेलो फ्रेंट्स आज मैं आप लोग के साथ दलिया बनानी के रिस्पी सेर करने जा रही हूं उसके लिए मैंने आधा कप रहरकी दाल और एक कप गेहूं का दलिया है इसे अच्छी तर से साफ करकर हम लोग धो लेंगे इसे धोकर करीवादे घंटे के लिए भींगो कर हम करनाते हैं उसके लिए मैंने कुकर चड़ा दिया है कुकर को गरम कर लेंगे इसमें मैंने दो चमच घील डाला है अब इसमें तेल भी डाल सकते हैं अब इसमें जीरा डाल देंगे करीव आदा छोटा चाय चमच के बरावर जीरा और थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देंगे और करीव एक छोटा प्याज काटकर और तीन-चार लैसन के कलियां छिल कर काटकर डाल देंगे इसमें अब इसे चलाएंगे हम लोग अब इसमें थोड़ा सा हिंग डाल देंगे हम अब इसमें थोड़ा सा हिंग डाल देंगे हमाँ जाएं थोड़ा हम लोग इसमें करी पत्तर डाल देंगे आर अदरख चोब करके इसमें बिडाल देंगे और इसके बाद गोभी आयट करेंगे वालोग ठञाए। मैंने 4-5 चोटे चोटे टुकरे कर लिया है। कर देखेे Globei के Q CAD. आफ इसमें मन पसंद सब्झी झाए नाषी तरह को चोटा चोटा पिस कर ढाल दिया है। अब इसमें गाजर, भीन , और भी सब्झी models प्ट्र Amendment को एड़ कर सकते हैं, कि लौकी कोई भी आप अपने फैवरिट रबजी पर इसमें डाल सकते हैं अब इसमें सोभी मसाले थोड़ा तरी डाल देंगे हम लोग मैंने एक छोटा चमच हल्दी अकरीब आधा चमच मेर्चा अकरीब आधा से थोड़ा सा कम धनियाग डाला है अब इसमें टेस्ट के एक रोड़िंग नमक डाल देंगे अब टेमाटर डाल देंगे टेमाटर को मैंने काटकर आचिकर से दोकर काटकर डाल दिया इसमें अब इसे डाल को थोड़ित पकाएंगे अब कटे हुए सिम्ला मिर्च मैंने इसमें आड़ कर दिया है अब इसमें जो हमारे दलिया धूपी रखे थे उसे हम लोग इसमें आड़ कर देंगे अब इसे चलाएंगे पल्टे से अब मैंने इसमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा सामर मसाले को एड़ किया है यह उप्सनल है आप चाहे तो डाले या नहीं भी डाले इसे स्वाधिस का टेस्ट बढ़ जाता है अब इसे अची तरह से मिला लेंगे और मिलाकर हम लोग इसमें पानी डाल देंगे दलिया के खुपर करीब हाँ सेंटीमेटर इतना ही पानी डाना चाहिए पानी हम इतना डालेंगे ताकि दलिया अची तरह से इसमें बिंग जाए उसके उपर से थोड़ा सा पानी रहे बस और इसे डखन लगा देंगे डखन लगा कर प्रेशर लगाएंगे कर देंगे कुकर में प्रेशर आ गया है अब हम इसके चिले को फ्लेम को लो करके करीब तीन से चार मिनट तक इसे पकाएंगे उसके बाद गया इसके फ्लेम को बंद कर देंगे देखी कCAR ठंड़ा हो गया वमारा देखेंएंगे यह सुद्द लग रहा हा दल आ हमारा तयार है अब इसके उपर से हम लोग धनी क्यों पतny से गार्णिश निग कर देगे अब हमारा दलीय के लिए बिल्कुल तयार है इसे बच्चों को आप एक्जाम टाइम मेट दे सकते हैं इसे उनके सरी में आलज नहीं आता और यह बहुत पोस्टिक होता है आई होप आपको मेरी एक रेश्पी जरूर पसंद आई होगी प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ इसकी रेश्पी को सेब कीजिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थाइक्स पर वाचिंग मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को प्रेस कीजिए ता मेरे नए वीडियो को देखने के लिए